हेलो गाइस, मैं सागर फिर से एक बार आ चुका हूँ आपके लिए और एक नया प्रोजेक्ट लेके। तो इस प्रोजेक्ट के अंदर मैं आपको एक काफ़ी पावरफुल Gear Motor बनाकर दिखाने वाला हूँ। बस शर्त यह है कि आपको वीडियो को फुल वॉच करना है, शुरू से लेके अंत तक पूरा वीडियो देखोगे तो आप इस मोटर को काफ़ी आसानी से बना सकते हो और काफ़ी ज़्यादा टॉय मतलब काफ़ी ज़्यादा चीज़ों के अंदर यूज कर सकते हो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑल पे सेट कर दो ताकि आपको इसी तरीके से और भी जुगाड़ू प्रोजेक्ट आगे मिलते रहे। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस Gear Motor की मेकिंग। तो भाई इस Gear Motor को बनाने के लिए यहाँ पे सबसे पहले हमें पीवीसी शीट लगने वाली है। ये किस तरीके से बनाई जाती है ये तो आपको पता ही होगा। तो चलो सबसे पहले इसके ऊपर हम कुछ नाप ले लेते हैं, कुछ डायमेंशंस निकाल लेते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखा दूंगा कि मैंने क्या डायमेंशन के किस शेप में लिए हैं। तो चलो फटाक से मैं यहाँ पे ड्राइंग कर लेता हूँ। तो ये जो हमारा Gear Motor बनने जा रहा है ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। इसका यूज़ आप किसी भी आरसी कार या फिर कोई भी कार बनाते हो, कोई बोट बनाते हो, कुछ भी बनाओ जो आपको चाहिए उसके अंदर आप इसका यूज़ कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा पावरफुल Gear Motor आज ये होने वाला है और काफ़ी सिंपल भी होने वाला है। तो ये जो इसके डायमेंशंस है, मतलब ये जो मैंने ड्राइंग बनाया, जो भी कुछ बनाया है, डिजाइन बनाया है, तो इसके सारे डायमेंशंस मैं आपको यहाँ पे लिख के दिखा देता हूँ, जिससे कि आप इसको काफ़ी आसानी से बना सको। तो आप इसको काफ़ी आसानी से ईजीली बना सकते हो। सारे डायमेंशंस मैंने यहाँ पे लिख दिए, आप एक बार देख सकते हो, या फिर अगर आपके ख्याल में ना आए तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जिससे कि आप बाद में जब बनाओ तब आप फिर से वीडियो प्ले करके देख सकते हो। तो चलो अब कैचा बाबा से इसको कट कर लेते हैं। तो इसको कट करने के लिए यहाँ पे मैं जो लोहा काटने का कैचा आता है इसका यूज़ कर रहा हूँ। आप जो है वो नॉर्मल कपड़ा काटने का कैंची सीजर जो आता है उसका भी यूज़ कर सकते हो, या फिर भाई आप हेक्सो ब्लेड से भी कर सकते हो, कोई बात नहीं। ये जो पीवीसी है कट जाता है आसानी से, वैसे तो काफ़ी मजबूत होता है लेकिन काटने पे कट जाता है भाई। तो चलो अब इसको मैं फटाक से कट कर लेता हूँ। तो देखो गाइज, ये जो हमारा पीस था ये कट होके रेडी हो चुका है, लेकिन हमें इसी तरीके से दो पीस यहाँ पे लगने वाले हैं। तो ये जो डायमेंशन है ये एक तो बन गया और उसके बाद जो दूसरा वाला पीस है उसको हम बाद में बनाएंगे। उससे पहले यहाँ पे मैं इस तरीके की जो साइकिल की स्पोक आती है, तिल्ली आती है, जो भी ताड़ी आती है, जो भी आपके भाषा में बोला जाए वो आप बोल सकते हो। सिर्फ मेरा मकसद है कि आपको समझा देना कि ये क्या चीज़ मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे। तो आपको ऐसा दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा ज़्यादा छोड़ देना है, जितना आप बाहर लाना चाहते हो, मतलब व्हील लगाने के लिए जितनी जगह छोड़ना चाहते हो उतनी इधर उधर से आप छोड़ सकते हो, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ज़्यादा भी लंबा मत छोड़ना, वरना ये आउट वर्क कर सकता है, आउट टेढ़ा मेढ़ा चल सकता है। इसलिए थोड़ा एक इंच डेढ़ इंच तक आप जितना चाहिए आपको उतना छोड़ सकते हो। उसको यहाँ से कट कर लेना है। आप इसकी जगह पे जो बाइक की जो तिल्ली आती है उसका यूज़ कर सकते हो, लेकिन वो थोड़ी मोटी होती है यार, तो उसके अंदर जो व्हील्स है हमारे गियर से उनको बिठाने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। उसके बाद मैंने एक ऐसा गियर ले लिया। तो ये गियर आप जो पुराना टॉय आता है उसके अंदर से भी ले सकते हो, आपको काफ़ी सारे मिल जाएंगे जो बच्चों के खिलौने आते हैं या फिर टॉय आते हैं, आरसी कार आती है, काफ़ी सारे जो भी हमारे गियर से उनके अंदर आपको इस तरीके का गियर मिल जाएगा कार के अंदर, पुराने खिलौनों के अंदर। तो मैंने भी वहीं से लिया है, मुझे मिल गया था। तो चलो अब इसको इसके बीच में हमें इस सेट कर देना है। तो ये यहाँ पे देखो बीच के अंदर एकदम अच्छे से सेट हो चुका है, क्योंकि इस ताड़ी का इस स्पोक का होल और इस गियर का होल सेम था। उसके बाद यहाँ पे मैंने दो इस तरीके के स्लीव के टुकड़े ले लिए। अगर आपके पास ये फाइबर स्लीव नहीं है तो भी आपको दिक्कत की बात नहीं है, आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसकी जगह पे हमारा जो पेन का रिफिल आता है उसको भी आप काफ़ी अच्छे से डाल सकते हो और ये वर्क भी कर जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऐसे दो पीवीसी शीट के टुकड़े कट कर लिए। तो ये भी आप देख सकते हो, इनके कोई स्पेसिफिक नाप नहीं है। ये आप जो व्हील है इससे थोड़ा बड़ा ऊपर और नीचे, मतलब व्हील जो है वो नीचे के सरफेस के साथ कांटेक्ट नहीं करना चाहिए, घिसना नहीं चाहिए। बस इस शेप के आप अपने अंदाज से अपने हिसाब से बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे एक दो ये जो थ्री होल्ट की मोटर आती है टॉय की, जो कि आसानी से मार्केट के अंदर दस पंद्रह रुपए में मिल जाती है, और उसके साथ एक गियर भी लगा हुआ है। अगर आप मार्केट से खरीदते हो तो इसको गियर नहीं मिलेगा। ये गियर भी जहाँ से हमने जो पुरानी टॉय कार में से निकाला वही कार के अंदर आपको ये गियर भी मिल जाएगा। तो चलो अब इसको भी यहाँ पे सेट करना होगा। तो ये ऐसे सेट करना है आपको कि ये दोनों गियर एक साथ मिलने चाहिए, लेकिन ज़्यादा टाइट भी नहीं होने चाहिए और ज़्यादा लूज़ भी नहीं होने चाहिए। अगर टाइट होंगे तो ये घूम नहीं पाएगा और लूज़ होंगे तो ये स्लिप करके जो गियर है उनके अंदर फ्रिक्शन होके घिस जाएगा और जो गियर से वो तबाह हो जाएंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो उसको आपको ध्यान रखते हुए चिपकाना है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आप बनाने बैठते हो तो काफ़ी आसानी से इसको बना सकते हो। तो अब यहाँ पे मैं सुपर ग्लू से इस मोटर को चिपका देता हूँ। तो ये यहाँ पे हम नीचे से दो पीवीसी शीट के पीस लगा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो वो बड़ा वाला गियर है वो थोड़ा ऊंचा जा रहा है और ये जो व्हील मोटर है वो थोड़ा नीचा जा रहा है। तो अगर ऐसा रहेगा तो जो गियर है वो स्लिप होगा, अच्छे से वर्क नहीं करेगा। तो इसको थोड़ा सा ऊंचा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पीवीसी शीट का टुकड़ा मोटर के नीचे से लगा दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये एकदम बीचों बीच आ रहा है और एकदम अच्छे से बैठ भी रहा है यहाँ पे।
जो बड़ा वाला गियर है उसके सेंटर में हमारी जो पुली है मोटर की वो आ जा रही है। उसके बाद आपको ऐसा रख के इधर उधर से फेविक्विक डाल देनी है। ये काफ़ी मजबूत और काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे वर्क करने वाला है और काफ़ी अच्छे से चलेगा भी। और दोस्तों यहाँ पे मैंने और एक पीवीसी शीट ले ली और इसके ऊपर भी कुछ इस तरीके से दो पीस बना लिए। ये जो गियर बनने वाला है ना काफ़ी बढ़िया से वर्क करेगा और इतना ज़्यादा ताकतवर होने वाला है कि आप इसका यूज़ करके कोई भी रोवर बना सकते हो काफ़ी आसानी से, क्योंकि जो बड़ा गियर है उसके अंदर काफ़ी सारे टीथ है और छोटे गियर के अंदर काफ़ी कम टीथ है। यही इसकी पावर का राज है भाई। और इसकी दूसरी खूबी ये है कि ये बनाने में इतना ज़्यादा आसान है कि कोई भी बना सकता है, सिर्फ दो ही गियर का यूज़ किया गया है। इसके अंदर मैं ज़्यादा भी गियर डाल सकता था, लेकिन फिर भाई जो काफ़ी सारे दोस्त थे मेरे वो बना नहीं पाते, क्योंकि ज़्यादा गियर यूज़ करेंगे, ज़्यादा मैकेनिज़्म होगा तो थोड़ा हार्ड हो जाएगा। और हमारी कार जो है वो इतने गियर के ऊपर भी चल जाती है, काफ़ी अच्छे से स्पीड भी मिलती है और टॉर्क भी मिलती है। अगर आप ज़्यादा गियर डालते हो तो स्पीड कम हो जाएगी भाई, और अगर कम गियर डालते हो तो स्पीड भी मिलेगी और टॉर्क भी मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने इसके अंदर स्पीड भी और टॉर्क भी दोनों भी रखे हैं, इसलिए मैंने इसके अंदर उसी तरीके के गियर का यूज़ किया है। तो चलो अब इसको भी चिपका देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों यार अगर आप अभी भी वीडियो को लाइक करना भूल गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दो। उसके साथ साथ जो हमारा सब्सक्राइब का बटन है उसको भी दबा के ग्रे कलर में कर दो और जो नोटिफिकेशन आइकन है उसको भी ऑल पे सेट कर दो, ताकि आपको इसी तरीके से और इंटरेस्टिंग वीडियोस यहाँ पे मिलते रहे। तो हमारा Gear Motor बन के रेडी हो चुका है, मैंने अच्छे से इसको फिनिशिंग विनिशिंग दे दी है। तो जो हमारा मार्केट का मोटर आता है उसी तरीके से लग रहा है और पूरा कंप्लीट सेटअप है। आप सिर्फ इसको व्हील लगा के आगे दो व्हील लगाओ और आपकी जो कार है टॉय कार आरसी कार वो बन के रेडी हो जाएगी। तो चलो अब इसको मैं 3.7 वोल्ट से आपको चला के दिखा देता हूँ। आप इसको मोबाइल बैटरी से या फिर दो जो घड़ी के सेल आते हैं उनको सीरीज करके भी चला सकते हो। देखो कितना बढ़िया से टॉर्क इसके अंदर है, काफ़ी बढ़िया से स्पीड भी है। हमारा जो गियर है वो कहीं पे भी स्लिप नहीं कर रहा है और कहीं पे भी कुछ नहीं है। इसके अंदर टॉर्क भी अच्छा खासा है और स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी बढ़िया से हमारा जो मोटर है वो वर्क कर रहा है। उसको दोनों डायरेक्शन के अंदर घुमा के देखना एक बार, कई बार मतलब घूमता ही है, लेकिन कभी अगर आपका मोटर ख़राब हुआ, कुछ गियर में मिस्टेक हो गई तो ये उल्टा रोटेट नहीं करता, लेकिन ये काफ़ी बढ़िया से यहाँ पे वर्क कर रहा है। आपको ठीक से दिखा नहीं होगा, इसलिए मैंने यहाँ पे जो पीवीसी टेप आता है उसको चिपका दिया है, जिससे कि आपको इसका पावर दिख सके।
देखो भाई कितना बढ़िया से हमारा जो टी Gear Motor है वो वर्क कर रहा है और दोनों साइड के शेफ्ट है एक जैसे ही घूम रहे हैं और काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर टॉर्क भी है और ये कहीं पे भी स्लिप नहीं हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा है। एकदम बढ़िया से हमारा जो Gear Motor था वो वर्क कर रहा है। तो दोस्तों उम्मीद है आपने कुछ नया सीखा होगा, आपको ये जो Gear Motor है काफ़ी बढ़िया, काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो इसका यूज करके आप कोई भी कार बना सकते हो। मैं भी अगर मुझे समय मिला या फिर कोई बनाने का मौका मिला तो इसका यूज़ करके कार ज़रूर से बना के दिखाऊंगा आपको। तो दोस्तों अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूँ आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इसकी पूरी टेस्टिंग देख लेना, काफ़ी मज़ेदार है भाई।